बिना सिर के ये उउट जिन्दा कैसे है? दोस्तो इस दुनिया में किसी भी जीव के लिए सिर के बिना जीवन असंबव है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि दुनिया में एक ऐसा भी मुर्गा था जो सिर कट जाने के बाद भी 18 महीने तक जीवित रहा आपकी हैरानी और बढ़ेगी जब आप बिना सिर वाले एक उउट को सामानने रूप से ही चलते फिरते देखेंगे दोस्तो ब्रकरती ने तो इस दुनिया को परफेक्ट बनाया है लेकिन कई बार जीन म्यूटेशन के कारण कुछ जीव जर्म से ही ऐसे स्थिती का शिकार हो जाते हैं जोने देखकर हमें उन पर दया आती है तो चलिए आज कि इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही जीवों से मिलवाते हैं जो जन्ब सही दैव्य स्थिति का सामना कर रही है साथ ही हम बिना सिरवाले मुर्गे और ओट के बारे में भी बताएंगे तो इस वीडियो को अंध तक जरूर देखिए और इस वीडियो को बिना स्किप किये आखिर तक जरूर देखेगा क्योंकि ये वीडियो काफी इंट्रस्टिंग होने वाली है दोस्तो ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए सबसे पहले आप उस लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा कर बाज़वाले बैल पर क्लिक करके आउल का ओप्शन ज़रू सिलिक करें कुछ जानवर ऐसे होते हैं जिने देखकर हमें उनकी स्तिती पर दया आती है अब आप दो पैर वाले इस बच्चडे को ही देखिए जन के समय से ही इस बच्चडे के पास आगे की दो टांगे नहीं है सिर्फ दो टांगे होने की कारण शुरू में तो इसको काफी परिशानी हुई लेकिन कहते हैं न जब प्रकरती आप से कोई चीज छीन लेती है तो फिर प्रकरती ही आपको नई काबियत सिखा देती है इस बच्चडे के साथ भी ऐसा ही हुआ इस प्यारे से बच्चडे ने दो पैरो पर चलना सीख लिया दो पैरो पर चलने वाले इस बच्चडे को देखकर आपको कंगारू की याद आ जाएगी इसके चलने का अंदास कुछ हद तक कंगारू की तरह ही है हालांकि अभी छोटा होने के कारण तो ये दो पैरों पर आसानी से चल लेता है लेकिन जब बड़ा होगा तो इसका वजन बढ़ेगा तब इसे काफी परेशानी का सामना करना पड़ेगा नमबर तू दो टांगो वाले मेमने की तरह ही सोशल मीडिया पर दो टांगो वाले एक बकरी के बच्चे का वीडियो भी वाइरल हुआ था इस वीडियो में आप काले रंगे एक बकरी के बच्चे को देख सकते हैं जिसके पास सिर्फ आगे की दो टांगे हैं दो टांगो वाले मेमने को जन्म देने वाली बकरी पहले भी कई बार बच्चों को जन्म दे चुकी हैं और हर बार सामानने मेमने का ही जन्म होता था लेकिन इस बार इस बकरी ने दो मेमने को जर्म दिया जिसमें एक तो सामान ने था लेकिन दूसरे मेमने के पास सिर्फ दो टांगे थी दो टांगो वाले इस मेमने ने भी दो टांगो पर ही चलना सीख लिया लेकिन उसे ऐसे चलने में काफी परिशाने का सामना करना पड़ता है आपको जानकर हैरानी होगी कि दो टांगो वाले बच्चे और मेमने की तरही एक उन्टनी ने भी दो टांगो वाले बच्चे को जन्दिया था साथी अरब की एक उंटनी ने जब दो टांगों वाले सफेद रंग के बच्चे को जन्म दिया तो इसे देखकर हर कोई हैरान रह गया सफेद रंग के उंट के इस बच्चे की वीडियो तुरंथी इंटरनेट पर वाइरल हो गई वीडियो में दिख रहा ये बच्चा तो काफी क्यूट लग रहा है लेकिन सिर्फ दो टांग होने की वज़े से इस किस्तिती काफी दहनी बनी हुई है दो पैरो वाले बच्चडे और मेमने ने तो चलना सीख लिया था लेकिन दो टांगो वाले इस उट को अपने पैरों पर खड़े होने में काफी परिशाने का सामना करना पड़ा इस बात पर यकीन करना थोड़ा मुश्किल है कि कोई जीव सिर्फ कटने के बाद भी 18 महिने तक जिन्दा रह सकता है लेकिन ऐसा सच में हो चुका है दोस्तो लॉइड ओलसेन ने 1945 में खाने की इरादे से एक मुर्गे का सिर काट दिया सिर कटने के बाद ये मुर्गा ताउडते हुए काफी दूर तक चला गया और कई घंटे बीद जाने के बाद भी उसकी जान नहीं गई इसके बाद ओलसेन ने माइक नाम के इस मुर्गे को अपने पास रखने का फैसला किया ओलसेन सिरिंच और आई ड्रॉप की मदद से इस मुर्गे को तरल पदार्थ खिलाने लगे ऐसी स्तिती में ही ये मुर्गा 18 महीने तक जीवित रहा सिर कटा हुआ ये मुर्गा पूरे अमेरिका में मशूर हो चुका था ओलसेन इस मुर्गे के साथ कई शो में भी शामिल हुए एक शो की लौटने के दोरान मुर्गे के गले में मगई का दाना अटक गया और उस दिन ओलसेन सिरिंच घर पर ही भूल गए थे इस वज़े से वो मुर्गे की जान नहीं बचा सके और सिर कटने के 18 महीने बाद 1947 में इस मुर्गे की मौथ हो गए इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि एक उंट बिना सिर के ही बड़े आराम से चल रहा है बिना सिर वाले उंट की ये वीडियो पूरी दुनिया में खूप वाइरल कुई लोग हैरान थे कि बिना सिर और बिना गर्दन के ही ये उंट जीवित कैसे हैं हर कोई इस उंट की स्तिती को समझने की कोशिश कर रहा था लेकिन जब इस वीडियो की सचाई सामने आई तब हर कोई सोचने पर मजबूर हो गया क्योंकि इस वीडियो में जो दिख रहा है वो सच में नहीं है ये उंट बिना सिर का नहीं है बलकि इसने अपने सिर को शरीर के दूसरी और खुमा रखा है इस वज़े से इस वीडियो में ऐसा लग रहा है कि इस उट के पास सिर्फ है ही नहीं दोस्तों आपको आज की ये वीडियो कैसे लगी कॉमेंट में ज़रू बताएं वीडियो अच्छे लगे तुसे लाइक कर दे और इस तरह कि और भी वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद